महंगा सीटेड लगाया गया है शौच करने के लिए, दिखाइए, लेकिन उसका भी स्थिति देखने के पास आपको पता चल जाएगा। ये देखिए VIP गेट है, VIP इसमें शीशा लगा हुआ है, एल्युमिनियम का गेट लगा हुआ है, लेकिन अंदर का सीट देखने के बाद आपको पता। नमस्कार, मेरा नाम है दिलीप कुशवाहा और आप देख रहे हैं डीडीसी न्यूज। और अभी हम लोग मौजूद हैं लौरिया क्षेत्र के nandangarh में। और nandangarh आप सभी को पता ही है कि यह एक इतिहासकारी जगह है और यहाँ पे दूर दराज से लोग देखने के लिए आते हैं। जबकि यहाँ पे एक सुलभ शौचालय होना चाहिए, किसी भी व्यक्ति को आने के बाद आखिर जो उसको शौच करना हो तो कहाँ जाएगा, लेकिन यहाँ पे शौचालय में इस तरीके से भ्रष्टाचार किया गया है कि देखने के बाद आप मजबूर हो जाएंगे कि आखिर एक इतिहासकारी जगह पर इस तरीके से शौचालय क्यों है। अब आइए आपको शौचालय का स्थिति दिखाते हैं। ये देखिए शौचालय है, और एक अद्भुत शौचालय है जिसका देख सकते हैं स्थिति किस तरीके से टूटा फूटा हो चुका है, पूरा तरह से जंगल लग चुका है। ये दिखाइए ये किस तरीके शौचालय, कैमरामैन से कहेंगे कि आइए और नजदीक से दिखाइए कि यह शौचालय का स्थिति किस तरीके से हो गया है। और यहाँ के फर्श दिखाइए नीचे का, जो देखने के बाद आपको पता लगेगा कि यहाँ पे एक कुत्ता भी नहीं आता होगा कि एक यह एक इतिहासकारी जगहों का जो दुर्दशा है किस तरीके से किया जा रहा है। यह एक VIP शौचालय होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे विदेशों का लोग आते हैं, लेकिन उसका दुर्दशा दिखाइए लिया कर इधर भी कि किस तरीके से पूरा हो चुका है जर्जर स्थिति। इधर भी दिखाइए, बहुत महंगा सीटेड लगाया गया है शौच करने के लिए, दिखाइए, लेकिन उसका भी स्थिति देखने के पास आपको पता चल जाएगा। ये देखिए VIP गेट है, VIP इसमें शीशा लगा हुआ है, एल्युमिनियम का गेट लगा हुआ है, लेकिन अंदर का सीट देखने के बाद आपको पता चलेगा कि किस तरीके से भ्रष्टाचार किया जा रहा है। जबकि सरकार के द्वारा यहाँ पे पैसा फंडिंग आता होगा कि मरम्मत किया जाए। यहाँ के गार्ड साहब हमें बताए हैं कि इसकी मरम्मत के लिए, मेंटेनेंस के लिए पैसा आता है। गार्ड साहब ऑफ कैमरा बताए हैं, ऑन कैमरा नहीं कुछ बोलना चाहते हैं, लेकिन वह पैसा किस तरीके से भ्रष्टाचार किया गया है। और यही नहीं, शौचालय के ऊपर इसमें टैंक लगाया गया है, जिस टैंक को आप दिखाने का प्रयास कीजिए कि उस टैंक का स्थिति क्या हो चुका है। जूम करके दिखाइए कि वो टैंक किस तरीके से जर्जर हालत में है। इस तरीके से आप सोच भी नहीं सक, सोच सकते हैं कि एक इतिहासकारी जगह पे जहाँ पे सुलभ शौचालय होना चाहिए, अच्छा सा VIP होना चाहिए कि जो लोग आए अच्छा से शौच कर ले, पानी का व्यवस्था होना चाहिए, बैठने के लिए शेड होना चाहिए। उस स्थिति में देखिए कि किस तरीके से बिखरा पड़ा हुआ है। शौचालय देखने के पास अभी मजदूर मजबूर हो जाएंगे कि क्या ऐसा शौचालय हो सकता है। इन सब चीजों को कौन दिखाएगा, कौन बताएगा। सारे लोग आते हैं इतिहास के ही तो बारे में बताते हैं। अब इतिहास के बारे में तो अब जान ही गए, तो इन सब चीजों को भी तो दिखाना चाहिए, बनना चाहिए, तो बनना भी बहुत जरूरी है। बस इसी के साथ मेरा प्रयास कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में करके जरूर बताइएगा। मैं दिलीप कुशवाहा, डीडीसी न्यूज से, जय हिंद।